Lucy एक अमेरिकन है जो ताइवान में पढ़ रही होती है। उसका boyfriend Richard South Korean gangs के लिए ड्रग डीलर का काम करता है और वह लूसी को भी एक ड्रग डीलर बनने के लिए उकसाता है। और रिचर्ड लूसी को एक ब्रीफकेस डिलीवर करने को कहता है मिस्टर जांग को, जिसके अंदर synthetic drug C P H four के चार पैकेट होते हैं। और तभी मिस्टर जांग के लोग रिचर्ड को गोली मार के उसकी हत्या कर देते हैं और लूसी को पकड़ लेते हैं। और उस सिंथेटिक ड्रग को यूरोप ले जाने के लिए चार पैकेट में से एक पैकेट को लूसी के पेट के अंदर डालकर सील दिया जाता है ताकि वो सिक्योरिटी को चकमा दे के सेफली यूरोप पहुंच सके। जब लूसी मिस्टर जेंग के लोगों की कैद में होती है तब उसका एक आदमी लूसी के साथ बदतमीजी करने की कोशिश करता है, जिसका वो अपोज करती है। इसकी वजह से वो आदमी लूसी के पेट में जोर से लाते मारता है, जिसकी वजह से सिंथेटिक ड्रग का वो एक पैकेट लूसी के पेट के अंदर ही फट जाता है और सारी ड्रग उसके ब्लड में मिल जाती है। और ड्रग ब्लड में मिलते ही लूसी के दिमाग के काम करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है और लूसी के दिमाग की कैपेसिटी बढ़ते ही उसे पेन फील होना बंद हो जाता है। इसके साथ ही वह टेलीपैथी, टेलीकिनेसिस और मेंटल टाइम ट्रेवल करने लग जाती है। वह रूथलेस और इमोशनल लेस बन जाती है और अपने ब्रेन का यूज करके वह मिस्टर जेंग के लोगों को मार के वहां से भाग जाती है। और लूसी अपने पेट में से उस ड्रग के पैकेट को निकलवाने के लिए पास ही एक जनरल हॉस्पिटल में जाती है। तब लूसी को एक डॉक्टर बताता है कोई भी प्रेग्नेंट लेडी उसके सिक्स्थ वीक की प्रेगनेंसी के दौरान फीटल को डेवलप होने के लिए एनर्जी की जरूरत होती है। उस टाइम पर उस प्रेग्नेंट लेडी की बॉडी के अंदर natural C P H four बनता है, लेकिन ये बहुत ही कम मात्रा में बनता है जो उस फीटस की फिजिकल और मेंटल कैपेसिटी बढ़ाता है। और उसके बाद लूसी मिस्टर जेंग के ऑफिस में घुसती है। वहां पर वह मिस्टर जेंग के लोगों पर हमला करके उन सबको मार देती है। टेलीपैथी टेक्निक का यूज करके मिस्टर जेंग के लोगों के दिमाग से वह और उन तीन ड्रग के पैकेट का पता लगा लेती है। टेलीपैथी वो टेक्निक होती है जब तुम किसी दूसरे के दिमाग में घुस के उसकी बातों को पता कर लेते हो। और लूसी अपनी कंडीशन के बारे में जानना चाहती है, इसलिए वो एक साइंटिस्ट सैमुअल से कांटेक्ट करती है, क्योंकि वो साइंटिस्ट ब्रेन के ऊपर रिसर्च कर रहा होता है और लूसी को ये लगता है कि शायद उसकी रिसर्च मेरा इलाज कर सकती है। और सैमुअल को वह अपनी डेवलप हुई एबिलिटीज के बारे में बताती है। सैमुअल को प्रूफ देने के लिए वह एक साथ टीवी, टेलीफोन और मोबाइल से बात करती है और वह कहती है कि अब मैं टेक्नोलॉजी को कंट्रोल कर सकती हूँ। और उसके बाद लूसी पेरिस के लिए फ्लाइट लेती है और बचे हुए ड्रग्स के पैकेट ढूंढने के लिए वह एक local police captain Del Rio से कांटेक्ट करती है। और फ्लाइट के टाइम पर उसकी बॉडी टूटकर बिखरने लगती है क्योंकि वह शैंपेन पी लेती है, जिसकी वजह से उसकी बॉडी सेल अनस्टेबल हो जाती है। और अपने डिसइंटीग्रेशन यानी अपनी टूटती हुई बॉडी को रोकने के लिए वह और ड्रग लेती है। और पुलिस कैप्टन डेल रियो के हेल्प से लूसी को बचे हुए तीन ड्रग्स के पैकेट मिल जाते हैं। अब लूसी का दिमाग इतना तेज चलने लगता है कि वह फोन से निकलने वाली रेडियो वेव्स को तक देख सकती है। लूसी अब सब कुछ जानती होती है, पूरी human history, medical science, technology, engineering, everything. Lucy scientist Samuel और उनके कलीग से मिलते हुए वह सब कुछ बताने को रेडी हो जाती है जो वो जानती है। लूसी उन साइंटिस्ट को नेचर ऑफ टाइम और लाइफ के बारे में बताती है कैसे लोगों की इच्छाएं उनके अंदर की इंसानियत को मार देती है। और लूसी के कहने पर synthetic drug C P H four को उसकी बॉडी के अंदर इंजेक्ट कर दिया जाता है और लूसी उनको दिखाती है कि कैसे वो इंसान से अपनी बॉडी को किसी भी रूप में कन्वर्ट कर सकती है। और लूसी की बॉडी एक ब्लैक सबस्टेंस में बदलने लगती है जो लेबोरेटरी में कंप्यूटर और सभी इलेक्ट्रिक चीजों पर फैलना शुरू हो जाता है और सभी इलेक्ट्रिक चीजों को मिला के वह एक नेक्स्ट जनरेशन का सुपर कंप्यूटर बना देती है। तब Lucy mentally space time journey शुरू करती है जो खोजे गए इंसानों के सबसे पहले पूर्वज लूसी से मिलती है और लूसी के साथ वह फिंगर टच करके उस पल को फील करती है और फिर वह समय की शुरुआत तक जाती है जहां से सब कुछ बनना स्टार्ट हुआ था और वह बिग बैंग को देखती है जिसकी वजह से हमारा यूनिवर्स बना है और वह सारा डेटा समय की शुरुआत से लेके आज तक का एक पेन ड्राइव में कलेक्ट करके साइंटिस्टों को दे देती है। शुरुआत से ही जीवन का बस एक ही टारगेट रहा है कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करना। और उसी टाइम मिस्टर जेंग लैब में आता है और वह लूसी के सर पे बंदूक तान देता है, लेकिन उसी टाइम लूसी अपने दिमाग की सौ परसेंट कैपेसिटी तक पहुंच जाती है और हंड्रेड परसेंट तक पहुंचते ही वह तुरंत गायब हो जाती है। अब वह स्पेस टाइम में मिल जाती है, यानी वो सब जगह होती है, वह सब कुछ जानती है और सब कुछ कंट्रोल कर सकती है। और तभी पुलिस कैप्टन डेल रियो आता है और वह मिस्टर जेंग को गोली मार देता है और वह साइंटिस्ट नॉर्मन सुपर कंप्यूटर द्वारा दी गई एक ब्लैक फ्लैश ड्राइव लेता है और उसके ड्राइव लेते ही वह सुपर कंप्यूटर भी गायब हो जाता है। और तभी उस पुलिस कैप्टन डेल रियो के फोन में एक मैसेज आता है, वह लूसी का मैसेज होता है और वह उससे कहती है कि अब मैं हर जगह हूँ। और लास्ट में हमें लूसी की आवाज सुनाई देती है। वो कहती है कि जीवन हमें आज से एक अरब साल पहले दिया गया था, अब आप जानते हैं कि हमें इसके साथ क्या करना है।